Welcome to Blade Learner K12. आज हम Vedic maths double digit percentage using 1% and 10% technique पढ़ेंगे। It's me Amit Kumar. अगर आप इस video को पहली बार देख रहे हैं, आई बटन पे क्लिक करके इससे पहले वाला video जरूर देखें, क्योंकि सभी एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। 1% ऑफ नंबर 1 2 3 4 5 क्या होगा बताइए। 1% 1 upon 100 into 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 upon 100, instead of 1 you will write decimal 1 2 3.45। ये हुआ क्या exactly? Put decimal after two digits from right. From right side we pick two digits and then put decimal. Understood? 10%, 10% में क्या करते हैं? 10 upon 100 into 1 2 3 4 5, ठीक है, 1 0 cancel, 1 2 3 4 5 upon 10, here 1 2 3 4.5 means एक डिजिट के बाद राइट साइड से डेसिमल पुट करते हैं। Put decimal after one digit from right. ये मैं इसलिए बता रहा हूं, इसका यूज करेंगे हम Percentage फाइंड करने में अभी आगे। 1% में 2 डिजिट, राइट साइड से 10% में 1 डिजिट। क्वेश्चन क्या कह रहा है? 11% ऑफ 672, 11% ऑफ 672, स्प्लिट मेथड यूज करेंगे। 11 मीन्स आपको पता है, 11 मीन्स क्या होता है? 10% ऑफ 672, टेन परसेंट में क्या बताया था? एक डिजिट छोड़ के डेसिमल, एक डिजिट छोड़ के डेसिमल प्लस टेन परसेंट का काम हो गया, वन परसेंट रिमेनिंग है ना, वन परसेंट ऑफ six hundred seventy two कितना होगा? वन परसेंट में क्या करते हैं, दो डिजिट छोड़ के डेसिमल देते हैं राइट साइड से, सिक्स सेवेंटी टू राइट साइड से एक डिजिट दो डिजिट एंड पुट डेसिमल। इसको हम कर देंगे ऐड, ठीक है, sixty seven point two and six point seven two simple addition to nine point seven six thirteen six plus one seven, you got answer. Actually हुआ क्या यहाँ पे? यहाँ पे हुआ eleven percent means ten plus one percent of six seventy two means ten percent of six seventy two plus one percent of six seventy two. This we did mentally, orally, and then we got this step. These two step you have to do orally, mentally, दिमाग में आना चाहिए। ten percent means eleven percent means ten percent plus one percent. पहले टेन परसेंट लिए फिर वन परसेंट लिए, ठीक है। टेन परसेंट में क्या हुआ, राइट साइड से एक डिजिट छोड़ के डेसिमल, वन परसेंट में क्या हुआ, राइट साइड से दो डिजिट छोड़ के decimal, and then add. Understood. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty six percent of thirty six percent of three hundred twenty four. Thirty six means क्या होता है? Thirty six means three multiply ten percent, three multiply ten percent of three twenty four. ये क्या हुआ पता है आपको? ये है थर्टी परसेंट, थ्री टेन जा thirty plus six multiply one percent of three hundred twenty four. Three multiply ten percent, ten percent में क्या होता है, राइट साइड से एक डिजिट छोड़ के डेसिमल पुट करते हैं, means thirty two point four plus six multiply one percent of three twenty four क्या होता है, वन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर में राइट साइड से दो डिजिट छोड़ के एक डेसिमल पुट कर देते हैं। थ्री का टेबल इजी है, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री टू जा six plus one seven and three three जा नाइन।
Put decimal. 6 का टेबल 6 4 जाओ 24, 2 कैरी, 6 जा 12 प्लस 2 14, 6 3 जा 18 प्लस 1 19, पुट डेसिमल। ऐड करेंगे इसको 97.2 एंड 19.44, 4 6 6 11, you got answer. चलिए हुआ क्या यहाँ पे, क्या अगर फर्स्ट स्टेप आपको समझ में नहीं आया तो ये समझ लीजिए। 36% को हम क्या कर, 36 को दिमाग में क्या लिख लिए हम, 30 प्लस 6 परसेंट ऑफ 324। एक्चुअली 30% से हमको नहीं मतलब है, हमको तो दो ही फॉर्मूला पता है, 1% एंड 10%। 30 को भी हमने कन्वर्ट कर दिया। एक्चुअली ये हुआ 30% ऑफ 324 प्लस 6% ऑफ 324। 30% का फॉर्मूला हमें नहीं पता है, हमें एक्चुअली 10% रूल पता है। 30 को हम 3 इंटू टेन परसेंट लिख दिए, 3 into ten percent of 324 plus 6 को हमने लिखा 6 इंटू 1% ऑफ 324। सारे कैलकुलेशन हमने मेंटली किया और इस स्टेप पे स्विच किया। अंडरस्टूड। अब देखिए इसको मेंटल सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। 57% में क्या होता है, 57% में 50% प्लस 7%। 50% क्या होता है, 5 10 जा 50 मीन्स 5 इंटू 10%, 5 इंटू 10% ऑफ क्या, 10% ऑफ 5162, 5162। अब 5162 का 10% क्या होता है, लास्ट से एक डिजिट छोड़ के डेसिमल। ये हो गया 50% का काम। क्या है अब 7%, 7% में 7 1 जा 7, 7 इंटू 1%, 7 into 1% of 5162, 1% of 5162 means right side से दो डिजिट छोड़ के decimal, multiply and you will get answer. 5 2 जा 10, 5 6 जा 30 प्लस 1 31, 5 1 जा 5 प्लस 3 8, 5 5 जा 25, लास्ट डिजिट छोड़ के डेसिमल, प्लस 7 2 जा 14, 7 6 जा 42 प्लस 1 43, 7 1 जा 7 प्लस 4 11, 7 5 जा 35 प्लस 1 36, आफ्टर 2 जी डेसिमल। इसको ऐड कीजिए, आपका आंसर आपके सामने।
Understood? <clears throat> Actually यहाँ पे क्या किया हमने, कितना शॉर्ट है ना, देखिए मेंटली कैलकुलेशन क्या हुआ था, 57% मीन्स fifty fifty percent, fifty percent plus plus seven percent, ठीक है, ऑफ 5162। ये दिमाग में हम सोच लिए। फिर क्या सोचे, 50% ऑफ 5162 प्लस 7% ऑफ 5162, ये भी माइंड कैलकुलेशन। 50% हमें नहीं पता है, 7% नहीं पता, हमें तो एक ही रूल पता है, 1% 10%। 50 मीन्स 5 10 या 50 होता है, 5 को अलग कर लिए, 5 इंटू टेन परसेंट। अब दिख रहा होगा रूल हम के पास आ गए हम। 7% नहीं पता है, 7 1 जा 7 होता है पता है, 7 इंटू वन परसेंट ऑफ 5162। अब यहाँ पे 1% भी हमें मिल गया, 10% ही मिल गया, ठीक है। इतना कैलकुलेशन हमें हमने माइंड में किया and now we switch to this step. 99%, 99% of 5162, 99% क्या होता है, दिमाग से पूछेगा 99 क्या होता है, 90 प्लस 9, 90 तो हमें पता नहीं है, हमको 9 10 जा 90 पता है, 9 इंटू 10 जा मीन्स 10% ऑफ 5162, 10% मीन्स राइट साइड से एक डिजिट छोड़ के डेसिमल, ये 90 हो गया। अब रिमेनिंग क्या, 9%, 9% मीन्स 9 1 जा 9, 9 into 1% of 5162, 1% of 5162 means last से दो डिजिट छोड़ के डेसिमल, इसको करेंगे मल्टीप्लाई, नाइन टू जा नाइन टू जा एटीन, नाइन सिक्स जा fifty four, fifty four plus one fifty five, nine one जा nine plus five fourteen, nine five जा forty five plus one forty six. Put decimal after one digit, same number multiplication 4 6 4 5 8, बस डेसिमल शिफ्टिंग यहाँ पे दो डिजिट के बाद होगा। इसको ऐड करेंगे हमें मिल जाएगा answer 0.58 and here 4 6 4। We will add 8, 8 plus 5 13, 5 plus 4 9 plus 1 10, 6 plus 4 10 plus 1 11, 6 plus 4 10 plus 1 11, 4 plus 1 5, and finally answer. Actually यहाँ हुआ क्या, यहाँ पे क्या हुआ, 90%, 90% में क्या होता है, 90 प्लस 9% को 90% बोलते हैं, राइट। एंड 90% क्या होता है, 90 एक्चुअली यहाँ पे क्या हुआ, 90% ऑफ 5162 प्लस 9% ऑफ 5162। 90% का रूल हमें नहीं पता है, लेकिन हमें 10% रूल पता है ना, तो 90 को 9 इंटू 10% ऑफ 5162 लिख दिए, प्लस 9% को 9 इंटू 1% ऑफ 5162 लिख दिए। अब देखिए, हमें इस 1% का रूल तो पता है, 10% रूल भी पता है, इसका हमने यूज किया, ये सारा कैलकुलेशन हुआ है mental. You have to, you are not suppose to write, you have to do mental calculation. यहां से हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट यहां पे क्या करेंगे, इसको इस स्टेप पे स्विच करेंगे और हमें आंसर मिलेगा। Understood? Thank you, all the best.